Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session student. और आज हम यहाँ पे हमारा सेशन करेंगे स्टूडेंट PYQ का। तो PYQ का सेशन स्टूडेंट हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे and I hope you all doing good. ठीक है, ठंड बहुत बढ़ रही है बट आप सबने डटे रहना है, प्रिपरेशन अपनी कंटिन्यू रखनी है, कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ते रहना है, फोकस होकर पढ़ते रहना है। ठीक है, ऐसा ना हो कि ठंड बहुत ज़्यादा है तो परांठे खाए और सो गए, फिर उठे और फिर खाया फिर सो गए, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, पढ़ते रहना है। ठीक है, चाहे अपना रूम में बैठ के पढ़ो, ठीक है, बहुत ज़्यादा ऐसे कोजी कोजी नहीं होना है। ठीक है, ओके, थोड़ा अपनी बॉडी को जो है एक्सरसाइज वगैरह करके थोड़ा वार्म अप करके एंड आफ्टर that आप अपना पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है जी, ओके ओके, ठीक है स्टूडेंट। तो क्वेश्चन नंबर 53 आपकी स्क्रीन पे है स्टूडेंट। इससे पहले हमने मोड वाला क्वेश्चन पढ़ा था, mode 1, mode 2, mode 3। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो आज हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं स्टूडेंट हमारा CPI और WPI से। ठीक है, अभी तक हमारा इकोनॉमी के क्वेश्चन ही चल रहे हैं। ओ my God, बहुत ज़्यादा इकोनॉमी के क्वेश्चंस आए 2021 के अंदर। तो इकोनॉमी का जो सेक्टर है that is very important student, बहुत ही ज़्यादा भर भर के एग्जामिनर ने इकोनॉमी से क्वेश्चन पुट किए हैं। ठीक है, बट कर रहे हैं हम उन सबको कवर। ठीक है जी, ओके ओके। तो यहाँ पे स्टूडेंट उसने CPI versus WPI के बारे में क्वेश्चन पुट किया है, इसी दोनों उसके ऊपर कंपैरिजन पूछा है और ये बहुत ही you know relevant question भी है, यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन रिपीट भी होता है। WPI और C I, CPI के बारे में अक्सर एग्जामिनर जो है वो आपसे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पुट कर ही लेता है, तो आपको पता होना चाहिए कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या चीज़ है और WPI index क्या चीज़ है। ठीक है जी, ओके। वैसे तो ये क्वेश्चन पढ़ के आपको थोड़ा आइडिया लग ही जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन रीड करते हैं बच्चे। कहता है WPI is calculated for only goods। कहता है जो WPI है वो सिर्फ और सिर्फ हम गुड्स के लिए करते हैं और जो CPI है that is calculated both for the goods and services. Goods मतलब कि जो हमारा माल होता है, राइट, जो विजिबल आपका माल होता है, चाहे फिर वो वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, एक्सपोर्ट, इंपोर्ट जो भी हम करते हैं, क्रूड ऑयल, नेचुरल गैसेस, सब कुछ गुड्स में आता है। और सर्विसेज जो हम सर्विसेज करते हैं, जैसे कि हमारी बैंक सर्विसेज हो गया, इकोनॉमी की सर्विसेज हो गया, या हमारी जैसे मान लो आप टीचिंग करते हो वो एक सर्विस है। ठीक है, तो ये सब कुछ जो है वो सर्विसेज में काउंट होता है। तो कहता है WPI जो है वो सिर्फ गुड्स को कैलकुलेट करता है, गुड्स का के बारे में, और CPI जो है वो गुड्स और सर्विसेज दोनों को कैलकुलेट करता है। ये पहली स्टेटमेंट में वो कह रहा है। तो चलते हैं दूसरी स्टेटमेंट की तरफ।
फिर वो पब्लिश्ड के बारे में बोलता है, कहता है W P I is published by the office of the economic adviser of the ministry of commerce and industry. पहला कहता है, कहता है डब्ल्यू पी आई जो है हमारा होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है उसको पब्लिश करता है इकोनॉमिक एडवाइजर, किसके अंडर आता है? Ministry of commerce and industry. While कहता है सीपीआई जो है वो पब्लिश किया जाता है सेंट्रल स्टेटिस्टिकल ऑफिस के थ्रू, ठीक है। यहाँ पे ये एक डिफरेंस क्रिएट करता है। फिर जो है हमारे थर्ड स्टेटमेंट कहता है, कहता है the W P I is published on a weekly basis. कहता है जो हमारा डब्ल्यू पी आई है बच्चे वो कहता है वीकली बेसिस पे हम उसको कैलकुलेट करते हैं for primary articles and fuel and power and is published monthly for the rest of the items. कहता वीकली बेसिस पे मतलब कि हर वीक जो है वो करते हैं हम primary article of fuel and power के लिए, और जो बाकी आइटम्स बची गुड के अंदर गुड्स में उसको हम करते हैं मंथली बेसिस पे कैलकुलेट, और जो हमारा सीपीआई है वो हम मंथली बेसिस पे ही करते हैं, ऐसा ये थर्ड स्टेटमेंट में कह रहा है। फोर्थ स्टेटमेंट में ये बोलता है, कहता है W P I measures inflation. कहता है डब्ल्यू पी आई जो है ना वो मेजर करता है inflation at the initial stage of the supply chain. आप कितनी सप्लाई, सप्लाई और डिमांड समझते हो ना आप, सप्लाई जो आप सप्लाई करते हो गुड्स की, डिमांड जैसे कि आप मिल्क की सप्लाई करते हो, और क्यों करते हो? क्योंकि उसकी डिमांड है मार्केट के अंदर, है ना। मिल्क हर पर्सन को मिल्क चाहिए, तो मिल्क और आपका जो आपकी सप्लाई है दोनों चीज़ें आपस में कोरिलेट करती हैं, ठीक है। डिमांड बढ़ेगी तो सप्लाई बढ़ेगी, सप्लाई बढ़ेगी तो डिमांड बढ़ेगी। अगर डिमांड आपकी ज़्यादा है सप्लाई कम है तो इन्फ्लेशन आ जाती है मार्केट के अंदर, बट अगर डिमांड कम है सप्लाई ज़्यादा है तो क्या आ जाती है, डीफ्लेशन आ जाती है, चीज़ें सस्ती हो जाती हैं, है ना। जैसे कोई कोई फ्रूट है, मान लीजिए एप्पल है, अगर उसका मार्केट के अंदर डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई भी ज़्यादा है फिर तो ठीक है, और अगर डिमांड ज़्यादा है सप्लाई कम है तो क्या होता है, आपका जो एप्पल है उसका रेट क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है, हाई हो जाता है ना, प्राइजेस उसके हाई हो जाते हैं। बट वही वाइस वर्सा भी है, मान लो अगर फ्रूट की डिमांड कम है मार्केट के अंदर और फ्रूट की सप्लाई ज़्यादा हो रही है फार्मर्स के थ्रू तो क्या होती है, फ्रूट सस्ते हो जाती है, चीप हो जाती है हर चीज़। ये बात क्लियर है आपको? ठीक है, ओके, ठीक है। तो डब्ल्यू पी आई कहता है मेजर करता है inflation at the initial stage. Initial stages में जो इन्फ्लेशन आती है उसको मेजर करता है सप्लाई चेन में, और सी पी आई जो है वो इन्फ्लेशन लेटर स्टेजेस में वो मेजर करता है सप्लाई चेन में। अब इसने पूछा कि करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है आपको कि भाई करेक्ट बताओ मेरे को, इसमें से करेक्ट कौन सी है, ठीक है, ओके। तो आप मुझे बताओ बच्चे कि इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, ठीक है जी, हाँ जी बताओ बताओ।
हाँ जी, तो देखो पहले स्टेटमेंट दोबारा से पढ़ते हैं, कहता है CPI is calculated only for goods. ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है बच्चे। जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है ना वो सिर्फ और सिर्फ हम गुड्स के लिए कैलकुलेट करते हैं, बट सीपीआई के अंदर हम दोनों चीज़ों कैलकुलेट करते हैं, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट है। फिर देखो आप, फिर आता है कहता है डब्ल्यूपीआई जो है उसको पब्लिश करता है office of economic adviser under the ministry of commerce and, and industry, ठीक है। ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और जो हमारा सीपीआई है उसको स्टेटिस्टिकल ऑफिस मेजर करता है, ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही स्टेटमेंट है बच्चे। देखो बच्चे फैक्ट है, ठीक है, कुछ इकोनॉमी के अंदर हर क्वेश्चन आप कॉमन सेंस से नहीं कर सकते और हर क्वेश्चन आप मतलब ऐसा भी नहीं है कि सिर्फ फैक्ट है तभी आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। कुछ चीज़ों, कुछ क्वेश्चन जो होते हैं ना that is on your knowledge based, ये नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन है कि अगर आपको पता है तो पता है, नहीं पता आपने सीपीआई के बारे में अच्छे से नहीं पढ़ा या आप पेपर में भूल गए, आप रिवाइज करके नहीं गए, तो क्वेश्चन आपका गलत डेफिनेटली होगा ही होगा। अच्छा, फिर ये कहता है, कहता है जो डब्ल्यूपीआई है उसको पब्लिश करते हैं वीकली बेसिस पे for the basis of primary article, जैसे कि फ्यूल, पावर, बट बाकी चीज़ों के लिए हम मंथली रिलीज करते हैं और रेस्ट जो है हमारा सीपीआई वो मंथली बेसिस पे निकाला जाता है। फिर फोर्थ स्टेटमेंट में कहता है WPI measures inflation in the initial stage of the supply chain, और जो हमारा सीपीआई है उसको हम लेटर स्टेज की सप्लाई चेन के लिए हम करते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो हमारा बनेगा बच्चे that is our all the above, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूँ स्टूडेंट, सीपीआई और डब्ल्यूपीआई को लेकर गवर्नमेंट जो है हो सकता है वो अपनी गाइडलाइंस जो है उसको चेंज कर दे, ठीक है, जब तक आपका एग्जाम हो, ठीक है, और इवन गाइडलाइंस चेंज होती भी रहती हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट करंट से आप ज़रूर वाकिफ़ रहना, ऐसा ना हो कि आपने इस क्वेश्चन को पढ़ के W P I C P I के बारे में लिख लिया एंड आफ्टर दैट गवर्नमेंट ने वहाँ से कुछ चेंज कर दिया, ठीक है, मिनिस्ट्री चेंज कर दी, कोई उसका वीकली बेसिस या मंथली बेसिस वाला कुछ चेंज कर दिया, ऑल्टर कर दिया, तो प्लीज़ आप करंट अफेयर से प्लीज़ उसको, अ, अपडेट ज़रूर करें, ठीक है, क्योंकि ये न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा रहता भी है सीपीआई डब्ल्यूपीआई, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ओके, ठीक है जी। तो 54 नंबर क्वेश्चन आप यहाँ पे रीड कीजिए। अच्छा, कहता है commission for agriculture cost and prices C A C A P के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। कहता है submits its recommendation for the MSP, ठीक है जी, वो करता ही है, पता ही है, of agriculture commodity in the form of price policy report, ठीक है। तो अब यहाँ पे वो बात कर रहा है स्टूडेंट सी ए सी पी के बारे में, उसने स्टेटमेंट दी है, आपको बताना है कि सी ए सी पी से रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट सही है। तो पहली स्टेटमेंट पे आते हैं, पढ़ो बच्चे। कहता C A C A P is a statutory body. सबसे पहले तो वो ये कह रहा है कि यहाँ पे कमीशन जो है हमारा, ठीक है, जो हमारा कमीशन है, कौन सा, commission for agriculture cost and prices जो है ना, वो स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये बात वो पहली स्टेटमेंट में कहता है। Under the agriculture price commission 1962, ये बात वो बोल रहा है। अच्छा, दूसरी में वो क्या कह रहा है, कहता है करंटली एमएसपी जो है is devoid of any legal backing. MSP पे कोई भी लीगल बैकिंग नहीं है स्टूडेंट, ठीक है, कहता है नहीं है except for the sugar cane to some extent, sugar cane पे वो है, ठीक है, क्योंकि वो एफआरपी एक्ट के अंडर आता है, ठीक है, ओके ओके। थर्ड स्टेटमेंट कहता है before submitting price policy report of any crop, किसी भी क्रॉप की रिपोर्ट सबमिट करने से पहले CACP also analysis the demand and supply. CACP जो है वो डिमांड और सप्लाई को भी वहां पे देखता है। And after that implications of MSP on the consumer that product along with the cost of production. यहाँ पे उसने स्टूडेंट जो उसने सबसे बड़ी बात यहाँ पे की है that is उसने इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी है बच्चे, करेक्ट स्टेटमेंट नहीं पूछी, ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट नहीं पूछी। किसी बच्चे ने करेक्ट करके क्वेश्चन सही किया ना इसको, बहुत बहुत पिटोगे आप मेरे से, ठीक है। इनकरेक्ट और करेक्ट में स्टूडेंट प्लीज़ प्लीज़ आप फोकस रखना। कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जो बच्चा मेरी वीडियो को फॉलो कर रहा है वो पेपर में बैठ के इनकरेक्ट और करेक्ट की जगह पे करेक्ट और इनकरेक्ट की जगह पे करेक्ट करके और वो वहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करके आ जाए। ऐसे अगर आपने दो दो नंबर गंवाने शुरू कर दिए तो पेपर से बाहर तो आप पक्के ही हो, ठीक है, ओके, ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करनी, ओके, ठीक है। तो यहाँ पे इनकरेक्ट पूछे, अब आप मेरे को बताओ कि इनमें से कौन सी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। इनकरेक्ट है तो नीचे पढ़ने की तो जरूरत है नहीं, पहले आप यही तीन स्टेटमेंट को देखिए और ये देखो कि कौन सी स्टेटमेंट सही वो है आपकी इनकरेक्ट है, ठीक है, ओके, पढ़ो। हाँ जी पढ़ो, डन है। तो देखो पहली स्टेटमेंट देखो यहाँ क्या था, C A C A P is a statutory body. नहीं student, C A C P is not a statutory body, वो स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है स्टूडेंट, ये बात आप याद रखो। वो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट को एडवाइस करती है। सी ए सी पी का काम है एक रिपोर्ट बनाना, रिकमेंडेशन देना गवर्नमेंट को, ठीक है, स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है वो, is not a statutory body under the agriculture price commission act 1962।
ठीक है, क्योंकि वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करती है और कुछ भी नहीं करती। किसी भी क्रॉप का एमएसपी डिसाइड करना है तो सी ए सी ए पी एक रिपोर्ट बना के देती है, तो स्टैट्यूटरी बॉडी वो नहीं है स्टूडेंट। दूसरा कहता है एमएसपी जो है is devoid of any legal backing. बिल्कुल स्टूडेंट, एमएसपी को लेकर कोई भी लीगल बैकिंग नहीं है। और यही वजह थी स्टूडेंट, जब हमारा फार्मर प्रोटेस्ट चला उस टाइम पे गवर्नमेंट ने एमएसपी को हटाया, ठीक है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस को लेकर गवर्नमेंट ने रूल्स एंड रेगुलेशंस को चेंज किए। क्यों कर ऐसे उसके पास पावर कहाँ से आई? क्योंकि उसके पास लीगल बैकिंग नहीं है स्टूडेंट एमएसपी से रिलेटेड, ठीक है, कोई एक्ट के अंडर नहीं बनाया गया एमएसपी, ठीक है, ओके, ये तो इसे सिंपली डिसाइड होता है, ठीक है, सी ए सी ए पी रिकमेंडेशन करती है, ऐसा कोई लीगल बैकिंग नहीं है उसके पास, ठीक है। हाँ, शुगर केन के पास है, क्योंकि शुगर केन जो है उसका जो वहाँ पे एमएसपी जो उसको प्राइस दिया जाता है that is under FRP act. अच्छा, यहाँ अच्छा थर्ड स्टेटमेंट में वो डिमांड और सप्लाई देखता है, ये तो करेक्ट स्टेटमेंट ही है, तो इनकरेक्ट हमारी क्या बनी यहाँ पे, only and only first statement जो है that is our incorrect, first statement यहाँ पे इनकरेक्ट है आपकी। क्लियर आपको ये क्वेश्चन? ठीक है जी, ओके ओके, ठीक है। तो 55 नंबर क्वेश्चन पढ़ो, क्वेश्चन पढ़ो बच्चे। अच्छा, स्टेटमेंट पढ़ते हैं, कहता है some suggest that India need to move an escrow based payment mechanism to ensure a fearless business environment in the country, which of the following correctly describe the escrow account. तो एस्क्रो अकाउंट समझिए स्टूडेंट, मान लीजिए ये कोई पर्सन ए है हमारा, ये कोई पर्सन बी है हमारा। अब देखिए ए ने यहाँ पे गुड्स को, गुड्स को लेना है किससे, बी से, उसके पास माल आना है, बी से उसको गुड्स को क्या करना है, परचेज करना है। अब ऐसा तो है नहीं स्टूडेंट कि कोई आप 100-200 का यू नो गुड्स परचेज कर रहे हो, हो सकता है आपका कोई छोटा मोटा बिजनेस हो फिर तो हो सकता है, बट जब बात बड़े लेवल पे आती है, जब बात करोड़्स या लैक्स ऑफ रुपीस पे आती है, ठीक है, फॉर एग्जांपल मान लीजिए ए ने यहाँ से 1 करोड़ का क्या किया, गुड्स को इंपोर्ट कर, अ, अ, इसे परचेज किया बी से, ठीक है। अब बी भी यहाँ पे अपने गुड्स को सेल उसको देगा, ठीक है, बट स्टूडेंट दोनों के अंदर ट्रस्ट का एक बहुत बड़ा इशू रहता है। मान लीजिए ए ने 1 करोड़ रुपीस दे दिए, बाई चांस बी ने गुड्स भेजे ही नहीं फिर, या बी ने अपना इतना सारे गुड्स जो हैं, इतना सारा उसका जो प्रोडक्ट्स हैं, इतने सारा जो उसका माल है उसने ए को दे दिया और आगे से फंड आई नहीं, रिलीज हुए ही नहीं, फिर क्या वो करेगा?
तो एक ट्रस्ट डेफिशिट हो गया ना यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होता है स्टूडेंट, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे आते हैं हमारे एस्क्रो अकाउंट। इसका मतलब क्या होता है, it is just a type of bank. ये एक टाइप का बैंक है स्टूडेंट, मान ही सकते हो बैंक की तरह ही काम करता है। इसमें क्या होता है, ये कोई बैंक है एक्स, सबसे पहले क्या करेगा, ए जो है वो अपना पैसा जो है वो इस बैंक को सबमिट करेगा। जैसे वो इस बैंक के अंदर पैसा सबमिट करेगा, मैसेज जाएगा बी के पास कि हाँ जी हमारे पास पेमेंट आ चुकी है, आप अपने गुड्स जो हैं वो रिलीज कर दीजिए या ए को आप क्या कर दीजिए, ट्रांसपोर्ट कर दीजिए या उनको दे दीजिए। ठीक है, अब क्या हुआ, जो ए पर्सन है जब उसके पास गुड्स पहुँच जाएँगे, ठीक है, तो वो एस्क्रो अकाउंट को यहाँ पे मैसेज करेगा कि हाँ जी आप जो है वो फंड रिलीज कर दीजिए बी को। ठीक है, तो क्या हो गया कि यहाँ पे ट्रस्ट भी बिल्डअप हो गया और आपको अपना पैसा या आपको अपना जो भी प्रोडक्ट है वो भी आपका क्या होगा यहाँ पे सिक्योर हो गया। हो गया या नहीं हो गया? बिल्कुल हो गया। So this is we called escrow account. अब तो आई थिंक सो कि अब तो आपको आंसर इसका पता लग ही गया होगा। तो पढ़िए बच्चे, फिर आंसर पता लग गया तो। जी आंसर पढ़िए, थोड़ा सा ऊपर कर देती हूँ मैं इसको। हाँ जी, अब पढ़िए, तीनों स्टेटमेंट पढ़ लो, कौन से सही है बताना, जल्दी से कमेंट करो फटाफट, एकदम ऐसे चुटकियों में वो हो जाना चाहिए आपका आंसर आ जाना चाहिए नीचे, धड़ाधड़ आंसर कर दो फटाफट। ठीक है, लाइक तो करते नहीं हो आप वीडियोस को, मैंने देखा आपको बहुत कम लाइक करते हैं बच्चे, वीडियोस इतने बच्चे देखते हैं, लाइक बहुत कम करते हैं, क्या यार। ठीक है, देखो तो थर्ड ऑप्शन देखिए, यहाँ पे थर्ड ऑप्शन देखिए, कहता है a third party bank account for the safeguarding the seller from the risk of the buyer defaulting on the payment to the seller after having received the goods और सर्विसेज। सही स्टेटमेंट है ना ये, सही स्टेटमेंट है ना। पहली में कहता है bank account used for the individual for routing funds through the tax havens. नहीं, टैक्स हेवन की यहाँ पे बात करता है वो। अच्छा, पहली स्टेटमेंट में वो क्वालिटी की बात करते हैं, नहीं क्वालिटी की तो बात ही नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे हमारा बैंक अकाउंट के बारे में यहाँ पे वो बात कर रहा है। क्लियर आपको? यस और नो कमेंट कीजिए, क्लियर है आपको स्टूडेंट? ठीक है, ओके, ठीक है जी। तो अगर क्लियर हो गया तो आगे वाले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं फिर हम। ठीक है जी, तो 56 नंबर क्वेश्चन पढ़िए, 56 नंबर क्वेश्चन पढ़ो।
कहता the mineral law amendment bill 2020 has been recently passed, consider the following regarding the same. 56 पे वो बोल रहा है, यहाँ पे मिनरल लॉ पे पूछा उसने क्वेश्चन, कहता कहता था mineral law amendment bill 2020 has been recently passed. ठीक है, इसका मतलब क्या है कि ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, करंट अफेयर का क्वेश्चन। अब आप पढ़िए इसको, कहता है the mineral law amendment bill 2020 has been recently passed, consider the following regarding the same. ठीक है, अच्छा हम्म स्टेटमेंट पढ़ो। कहता है with the introduction of this bill, companies which do not have any prior coal mining experience in India can also participate in the auction of coal block. पहले स्टेटमेंट में वो ये कहते हैं, कहता है जैसे ही हम इस बिल को इंट्रोड्यूस करेंगे, companies do not have any prior coal mining experience in India can also participate in the auction. कहता मान लो अगर आपके पास किसी कंपनी के पास कोल का एक्सपीरियंस नहीं है, उसको नहीं पता माइनिंग कैसे करनी है, वो भी ऑक्शंस के अंदर क्या कर सकता है, पार्टिसिपेट कर सकता है। ठीक है, ठीक है, उसको भी वो ऑक्शन में पार्टिसिपेट कर सकता है। जब बोली लगती है ना कि हाँ जी किसको लाइसेंस मिलेगा कोल के लिए, ठीक है, उसकी बात कर रहे हैं। दूसरी बात कहता private company will now be able to undertake coal mining for the commercial mining purpose, thereby ending the captive end use criteria. वो कमर्शियल पर्पस के लिए भी यहाँ पे क्या कर सकती हैं, माइनिंग कर सकती हैं। थर्ड स्टेटमेंट कहता है a composite licence naming prospective licence cum mining lease has been introduced in this bill. Fourth statement में कहता है, कहता है the revenue sharing model detailed in the bill is based on the recommendation of an expert committee headed by the Injeti Srinivas. ठीक है, यहाँ पे भाई पूरा उसने ऐसे, मैं कहती हूँ घुस घुस के उसने स्टेटमेंट पूछी है, बहुत ही ज़्यादा डेप्थ में जाके वो स्टेटमेंट को यहाँ पे एक्चुअल में कुछ नहीं है, उसने बिल उठाया, बिल पास हुआ है ना गवर्नमेंट की तरफ से कोल को लेकर, कोल माइनिंग को लेकर, उठाया और चार स्टेटमेंट उसने सेट कर दी। क्या था ये लो जी क्वेश्चन बन गया, अब आप बता दो क्या था। ठीक है, सीधी सी बात ये होती है बच्चे, वहाँ पे ना ज़्यादा दिमाग ना लगा के अगर तो क्वेश्चन आ जाए समझ में वेल एंड गुड है, ना आए तो ज़्यादा सेंटी मत होना। ठीक है, एक बात अपने जहन में अच्छे से रखो बच्चे, अगर आपने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन की है, आपने स्टैटिक भी पढ़ा है, आपने करंट भी पढ़ा है पूरी ऑनेस्टी के साथ, रोज़ न्यूज़पेपर पढ़ा है, कोई एक आधी जो आप मैगजीन फॉलो करते हो आपने वो भी की है।
अगर आपने अच्छे से सब चीज़ें पढ़ी हैं, रिवाइज की हैं और आपने आपके टेस्ट के अंदर बहुत अच्छे नंबर आते रहे हैं, जो भी आपने टेस्ट सीरीज़ लगाई उसमें आपके बहुत अच्छे नंबर आते रहे हैं, 120, 130 नंबर लेते रहे हो आप, तो आप ऐसा बिलीव कर सकते हैं स्टूडेंट, आप प्रिटी श्योर हो सकते हैं कि हाँ जी मेरी प्रिपरेशन अच्छी है, जितने भी कैंडिडेट वहाँ पे बैठे हैं उनकी प्रिपरेशन भी ऑलमोस्ट आपके जितनी ही होगी, जो सीरियस है। जो भीड़ दिख रही है उनकी मैं बात नहीं कर रही हूँ, भीड़ तो आपको बहुत दिखेगी, ठीक है, मुँह उठा के कोई भी चला जाता है पेपर देने, बट वो चीज़ नहीं मैं बात कर रही हूँ। तो स्टूडेंट ये बात आपको क्लियर कट पता होनी चाहिए कि हाँ जी पेपर में जो क्वेश्चन है, मान लीजिए आपको ऐसे क्वेश्चन लगातार दिख गए बिल के ऊपर, ये बिल वो बिल वो बिल, ऐसा नहीं कि आपको टेंशन में आ जाना वहाँ पे उस टाइम पे कि भाई मेरे को तो कुछ नहीं आता, आज मेरा तो गया पेपर, ठीक है, बाकी सभी बच्चे नंबर लेंगे, मेरा तो सिलेक्शन बिल्कुल नहीं होने वाली। ऐसा अपने दिमाग में एक परसेंट भी मत लेकर आओ, ठीक है, बस आप करते जाओ। ऐसा क्वेश्चन आ जाए सेंटी नहीं होना कि मेरे को तो ये क्वेश्चन करना ही करना है या मैं तो इसको सही कर ही लूँगी, ठीक है, या कर ही लूँगा, ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना। आता है ठीक है, नहीं आता आगे बढ़ो। आपके पास सौ क्वेश्चन पड़े हैं, ठीक है, अगर सिक्सटी भी सही कराए ना तो भी आपकी बल्ले बल्ले है, ठीक है, ओके। गलत छोड़कर, गलत अगर बहुत ज़्यादा, अगर फोर्टी क्वेश्चन गलत कर दोगे तो ऑब्वियसली बच्चे फिर तो नेगेटिव मार्किंग काफ़ी हाई हो जाएगी, फिर तो क्या ही कहना, ठीक है। बात यह है कि मैं सही चीज़ की बात कर रही हूँ, ठीक है। आप वन ट्वेंटी, वन थर्टी नंबर भी ले जाते हो तो मोर देन इनफ है, काफ़ी अच्छे नंबर आप स्कोर कर रहे हो, ठीक है, ओके। अच्छा, नेक्स्ट फोर्थ यहाँ पे हमने पढ़ लिया। अब इसने यहाँ पे ट्रू स्टेटमेंट के बारे में पूछा है कि हाँ जी बता दो जी इसमें से ट्रू कौन सी, तो बताइए बच्चे कौन सी स्टेटमेंट सही है। किसी को पता है तो ठीक है, नहीं पता तो कोई बात नहीं, मैं आप पे ऐसे प्रेशर नहीं करूँगी, ठीक है। तो स्टूडेंट इसका जो करेक्ट ऑप्शन है दैट इज़ अवर डी, ठीक है, डी इसका करेक्ट ऑप्शन है। सिर्फ पहली स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है, उसको हम देख लेते हैं। कहता है with the introduction of this bill companies do not have any prior coal coal experience in India can also participate in the auction of coal block. ऐसा कुछ भी इस बिल के अंदर नहीं है, आपके पास एक्सपीरियंस होना ही चाहिए, ठीक है, कि आपके पास पहले कोल एक्सपीरियंस का होना नहीं चाहिए। ऐसा नहीं कि मेरे जैसा बंदा उठ के चला गया और उसने ऑक्शन लगा दी कि भाई मेरे को दे दो आप कोल का, ठीक है, और उसके बाद मैं माइनिंग करने की जगह पे वहाँ पे सिर्फ फॉरेस्ट कटी कर रही हूँ, ठीक है, यहाँ या वहाँ पे मैंने इतना मैस मचा दिया, ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। पहले आपके पास कुछ एक्सपीरियंस होना ही चाहिए, पहले आपको कोल माइनिंग के बारे में पता होना चाहिए, रूल्स एंड रेगुलेशन किस तरीके से आपको माइनिंग करनी है, ठीक है, फॉरेस्ट का, इकोसिस्टम का किस तरीके से आपको ख्याल रखना, आपको हर चीज़ का एक्सपीरियंस होना ही चाहिए, ठीक है, तभी आप कोल ऑक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ आपके पास पैसा है तो बस ठीक है कुछ भी खरीद लो आप, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये बात क्लियर होगी तो ठीक है। 57 नंबर क्वेश्चन बच्चे पढ़िए।
क्वेश्चन पढ़ो 57 नंबर। कहता है consider the following pairing of the names of government initiated portals and the area industry with which they are associated. Thank God हमारे अभी भी एग्री उसके क्वेश्चन चल रहे हैं हमारे इकोनॉमी के, ठीक है। पेयरिंग के बारे में बात करता है, कहता है संबंध जो है वो एमएसपी से रिलेटेड हमारी एरिया इंडस्ट्री है और गवर्नमेंट की इनिशिएटिव्स हैं। फिर कहता है जो प्रकाश पोर्टल है that is related to coal industry. फिर कहता है government e market place for the procurement of goods by the government. फिर कहता है e NAM portal is related to agriculture. यहाँ पे कौन सा पेयर करेक्ट है ये आपको बताना है, तो बताइए। ऐसे क्वेश्चन नहीं छोड़ने चाहिए क्योंकि I know कि ऐसे क्वेश्चन आपके मैगजीन्स के अंदर न्यूज़पेपर में बहुत अच्छे से कवर हो जाते हैं। अगर आप पीआईबी भी पढ़ते हो थोड़ा तो भी आपके ऐसे क्वेश्चन आप कर ले जाओगे। तो पढ़िए बच्चे 57 नंबर क्वेश्चन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है that is all the above, सारी सही है। जो संबंध है that is related to M S M S M E, Prakash portal that is related to our coal industry, government e market place, ठीक है, ऑनलाइन जो गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट करती है for the goods by the government, e NAM portal that is related to our agriculture. तो सारी पेयर्स यहाँ पे करेक्ट हैं, ऑल द अबव इसका करेक्ट ऑप्शन। संबंध के बारे में याद रखना है that is related to MSME. यहाँ पे कई बार बच्चा कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि संबंध से रिलेटेड काफ़ी सिमिलर से टर्म्स यूज़ होती हैं, जैसे संबलव, ठीक है, ऐसे ऐसे करके ना कई गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, बट संबंध जो है that is related to MSME. ठीक है जी, ओके, ठीक है स्टूडेंट। तो बाकी क्वेश्चंस करेंगे हम हमारे नेक्स्ट सेशन के अंदर। और इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच यहाँ पे अनाउंस हो चुका है for the punjab civil services. आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इसमें स्टूडेंट हम बिल्कुल बेसिक से आपको तैयारी करवाएँगे फॉर द पीसीएस, ठीक है, बिल्कुल हमारी बेसिक, जैसे जैसे मैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी की फैकल्टी हूँ, हम जर्नल साइंस से जो हमारी एनसीईआरटी बेस्ड है वहाँ से हम शुरू करेंगे और फिर हम अपनी एडवांस साइंस करेंगे। ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली हम एमएस हमारी एडवांस साइंस पे जंप कर जाएं, बिल्कुल ऐसा नहीं करना है। पहले हम बेसिक्स पढ़ेंगे फिर हमारा हम एडवांस पोर्शन पे आएंगे। इसी तरीके से बाकी सब्जेक्ट्स भी हैं, इसमें स्टूडेंट आपके वीकली टेस्ट भी होते हैं, ठीक है, आपके मंथली भी आपको टेस्ट दिए जाते हैं, ठीक है जी, ओके, फुल लेंथ टेस्ट, इसके अंदर टेस्ट सीरीज भी होती है, करंट अफेयर की क्लासेस भी लगती हैं और सी सेट तो आपका है ही, ठीक है जी। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है जी, ओके ओके, मैं सेशन यहाँ पे कर रही हूँ over. Thank you, thank you so much, have a nice day.